वर्निवे सरमनिय दर्ष्यनमंदहा सरुचिराननाम् भूजम् पूजितं सुरनरोत्तमेरमुदा धर्मनंदनमहं विचिंतये ओमवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमहं श्री सहजाननदाय नीलकंठाय च नमो नमहं श्री गुरुचरणकमलेभ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी स्री हरी कृष्ण महराजनी जै श्री घनस्याम महराजनी जै कथा सांभल नारा बधाज भगतों ने खूब हेत थी जै स्री स्वामिनारायन श्री हरी चरित्रा मृत्सागर पूर्चोथू तरंग सो संतों नी अलोकिक रितनू आमा वरणन छे संतों और भगतों नी रित केवी होई अथवातों केवी होई जोहिए महरा माटे अने तमारा माटे खूब काम लाग इवधी वातों छे स्री हरी पादु का पेर के संत के बीच में आए के सरचंदन किये खोर अंग फूल से रहे भराए सीर पर पाग गुलाब के कुंद कलितोरे बनाव बाजो बंध हार गुलाब के नकसिक रहे भराव स्री हरी चाखडियो पहरी ने संतो नी वच्चे पधारिया कया गम्मा महराच छे स्री नगर मा अमदावाद मा अमदावाद ना भक्तो ये अनकूट जेवो थाल बनेवो छे प्रेम्ती जमता जमता महराजे विचार करियो जे विचार महराजे कर्यो त्या आपड़े साइंबिलो कि रशास्वाद मा जीव करोडो जन्म बगाडी नाखे छे ये ना थी कोई ने सांती न थी मली येनू जना मोह छे पंच विशेनी आसत्ती द्वारा जेनो जन्म थाई छेनू ना मोह छे आ भोजन ए भगवाननी कुरुपाथी मलू छे भगवानने संभारता संभारता जमे छे ती भोजन भोजन मटी प्रसाद बनी जाई भोजन बंधननू कारण मटी अने भोजन मुक्तिनू कारण बनी जाई पंच विशेनी आपने ओलकी राखे तो चाचिवातने दादा अदभूत महराजनो विचार सद्गुरु आधारनंद स्वामे नोंध्यो जनु आपने स्रवन करियो महराज संतोनी वच्चे पधार्या सरीर उपर केशरी चंदननो लेप करियो हतो तेमच सरीर फूलो थी भरपूर हतो मस्तक उपर पुला गुलाबनी पाग बांधी हती मोगुरानी कळियोना तोरा बनाविया हता बाजुबंद अने गुलाबना हार हता मुरुती नक सेख फूलो थी भरी हती स्रीहरीनी मुर्ती रूपी मनीने जोईने बधा संतो हरी भक्तोनी मनो उरुत्ती मुरुती मा चोटी गई, कोईने देहनू बान पण ना रहियो अने आपड़ा पिवडा माहराज चरणारविंद थी चालू करी मुखारविंद सुधी एक एक अंगना जो दर्शन दर्रोज करी आने कोईक सारा संते कहियो छे अध्यात्म जगत्मा एक प्रस्न अनादी काल्थी रहो छे भगवान मा हेत केवी रिते थाई दुनिया मा प्रेम एक एवी वस्तू छे थाई छे चोक्कस पन केवी रिते थाईनू एक जेट संसोद नजी सुधी मा थाई सक्यू नथी कोने क्या केमा क्यारे हेत थाई जए नत्किद नथी आउखराप्तत्व छे अने ए हेत जो भगवान मा थाई तो सारी वाद छे केटली सरस कोई संते करेली वाद भगवान मा हेत करवाना उपाई त्राण छे एक भगवान नी मूर्तिनु नित्य दर्शन करे तो हेत था है। तमारा जेवा केटला बदा भगतो। थोड़ा दिवस्ति जोवचु फिखुदादा आसित भगत आवी अने माला करता हो यांखो बंद करी। बस आ सत्संगी भगतोनु जीवन छे। मनेक वात्मु एकलु बदु आस्चरिय थय। आसित भगत आपणा किशन भाई धर्मज वाडा। नवा सत्संगी केवाई ने। संतो ने हमना जोळख्या केवाई ने मने। पर एवरीडे मंदिर मावी मूर्ती पासे बेशी ये माला करता होई ने। ये द्रस्य आपणे जोईये ने त्यारे आपण्येम थाई गणिवार जुनो सत्संग होई ने जुनो जरे नवो सत्संग आगल निकली जे। जुना के नवा त्यागे के ग्रहस्त नाना के मोटायनो कोई मेल नथी भगवाननी मूर्तीमा जेने जेतलू हेत थयू ए येतलो मोटो। पेल्ली वाद दर्शन करवाथी, बिजी वाद महिमानू स्रवन करवाथी, अने त्रिजी वाद जेने भगवानमा हेत थे येवा संत येनी साथे रहवाथी। येत वादा संतो भगवतो नी साथे रहवाथी मूर्तीमा हेत थै। बस गुरुजी केता हता ने, बेकाम रोज करो, रोज। त्रिजू कई करूज नहीं पड़े, कईू एक डेली दर्शन महराद ना करो, औने डेली कथा महा असंतो नी सांबलो। आ महराद ना डेली दर्शन करो, औने आसंतो नी रोज कथा सांबलो, तमारा अध्यात्मीक जीवन माटे, पची त्रिजी वस्तुनी जरूर नहीं पड़े। तमारू सत्संगनु जीवन एटलू सुन्दर, एटलू दिव्यन, एटलू भव्य ओटोमेटिक बनू रहसे। बिद्नेस करवा पड़से, नोकरी धंधा करवा पड़से। आ ब्यकाम करशन तो अध्यात्मिकता तमारी सलामत रहसे। कई आ ब्यकाम दादा। डेली दर्शन अने डेली कथा। आज एक घरी बक्तनों भो नैवो, मने केता हताक स्वामिया कथा वारता सांभलिये छेने। उस्वामि कया सब्दमा वात करू, पन अमारा घरना बधा मानसोना सोभाव बदली गया, अमारा घरना प्रस्णों ओचा थे गया, अमारा घरनी तकरारो बंद थे गया, अमारा घरमा घरनों कंकास चाला करतो तो ये सान थे गयो, अमने घरमा एम लागे छे, कि आ अमारू ये घर न थिया नवा घर मा में रिवाया होई, नव जिवनमने मलू होई, नवा मानसों मेला होई, बद्धाने वानन छेलो। कारण सु, डेईली कथा सांबले छे। बस, बधा भक्तों ने मुर्तिमा हेत थयो, जे हरी भक्त विप्रो हता, ते थाल भरी भरी ने भोजन पिरस्वा विया, तेमा सव परतम स्रीहरी जलेवी लईने पिरस्वा लाग्या, जितला भोजन पिरस्वा ना हता, ते बधा स्रीहरी ये पिरसिदिधा, सहुने जमवा परन्तु जमनारा बधानी चित्तव रूती श्रीहरी नी मुर्तिमा चोटी गए हती। मननो स्वभाव चे हां। मनना चार स्वभाव गीताजी मा कहिया। एक स्वभाव चंचल छे आपने बद्धा समझिये छे। एना करता खतरनाक मननो स्वभाव छे अती चोटवानो। एने मनगमती वस्तु जो मली जाए तो मन एवु चोटी जाए। सुरतमा संजयबाय करीनेक साइन्टिस्ट छे। बहु सारा सत्संगी जे। गणा वर्षो पेलाने आएक ब्ये सत्य घटना। एने मनना चोटवास ना स्वभाव विशेनेक ब्ये वाद करी। के स्वामी आमे साइन्स मा अमुक प्रयोगों करता होई है। अमारे कोईपण मानसों साथे मलवानी पाबंधी होई। मली न सक्ये। लिमिटेट जुन मा अमारे अमुक काम चोक्क स्रिते करवा ना होई। स्वामी अमारा टेबल उपर पानी मुक्यू होई। जमवानी 10 मुक्य होई। अमारी साथे कोई वात न करी सक्ये, अमने कोई डिष्टब न करी सक्ये। स्वामी में जोयूचे, अनुभयूचे, 24 कललाग, 48 कललाग, 3-3-4-4 डिष्ट टाइम नी भेगी थई जाई। बोपोर नी आवे, सांजनी आवे, सवार नियावे पाणिनो गलास नोकर मुके निजत्तोरे त्रण त्रण चार चार पाँच पाँच टाइम नी डीस भेगी थाई जाए तो पन काम करनारा मानसने बाजुमा जमवानी डीस पड़ी छे एटली पन खबर नथी होती अत्यार निवाथा दादा अत्यारे विग्णानी को काम करनारा आविर्यत्य करे छे आपड़ा संतो एक द्रश्टान ताई पूछे के नर्मदा मा एक वहान मा बदा पूरुसो चड़या इम एक स्त्री पन चड़ेली भगवाने थोड़ू रूप वधरया पूछे रूपवन्ती अतीर स्वरूपवान आ स्त्रीमा लोको एटला मुगद बनिया एटला पागल बनिया कोई पन जहाज होई ने वहाने मा यूँचे अड़धार दा बेशू पड़े नाविके ना पाड़ी नाविके बेचारवार रोक्या तोई कोई अड़धार दा बेश्व बदा हामेद बेश्वात यार थे आ रुपवान स्त्रीमा मोहित थेला पूर्षो एवा मोहांद बन्या एवा कामांद बन्या नाविक ना पारतोरियो तो पण इलोको पोतानी आ सक्तिने रोकी न सक्या औने परिणा में आख्खु नाव डुबी गयू औने विस्थी 22 मानसो ता 22-22 नर्मदमा डुबी गया आ लोकनी कोई क्वस्तु मां चित चोटी जाए मानसने तो बोजन भुलाय जाए छे, मुरुथियनू दूख सामे देखा तो होई नदी छे असित बगद बोलोत खरा बद्धू चोटी जाए वचनामरूत मध्यनू तेर्मू भगवान जेवा छे तेवा यथार्थ जाने छे तेरे काम क्रुधादिक दोस्ने टालवा माटे मेनत नथी करिवी पड़ते आपना न्यालकरन भगत जेवा भर जुवानी मा आविरिते महरादने राजी करवा धर्मनियम पालीने आउ जीवन जीवू शेलिवात नथी यतले गुणात तानन स्वमी बोल्या महरादनू सर्वोपरी पणू कयू क्या वीस वीस वरसना युवान लोको संसार ने ठोकर मारी आविरिते त्यागास्तम लैले इछे ने आ भगवान श्रियरीनू प्रगट पणू यमनू सर्वोपरी पणू येना विना सक्क्य नथी दाजा छे परवदभैनी वात छे नोकर काम करवाएवा काम खुटी गयू भगत के काम नथी नामने पगार आपो आखा दिवस नन काम गम्येते बतवा में करी सू भगते मंद दिर्मा बेशारीन माला पकड़ावी ते बदय आत जोड्या अड़्दा दिवस नो पगाराप जो चाल से पन आधन्दो न फावेलो अगरू छे आम सेल्ला मा सेल्लू छे चित चोटी जैतो पन चित चोट्यू नथी चित खोटी जग्याय चोट्यू छे मायामा चोट्यू एतले केवी सरस्वात बोलो संतोना मन मुरुतिमा एवा खेचाई गया भोजन पिरिसाई गयू छे महराजे जम्वानी आगना करी छे तोई कोई जम्ता न थी अम्दावादना लोकोने आस्चरिय थाई विप्र नथू भाय आत चोड़िया बोलिया प्रभुमारीक विननती अनन्त ब्रमांड के दोरी जेहा तुम्हारे एक हाथ हे तेहा पंच विशय को सुख हे जेता एक तुम्हारे हाथ हे तेता जितनों सुख लेन दियो तुम ही तितनों सुख भोगव हे हम ही जीय के हाथ में नहीं कोवाता देख में आ वत साक्षाता अनन्त ब्रमांड के दोरी जेहा के वी सरस्वात है अनन्त ब्रमांड नी दोरी प्रभू तमारा हाथ मा जे पंच विशय काई सुख छे तेपन एक आपना हाथ मा जे आप जेटलू सुख लेवा देशो एटलू आमें भोगवी सकेशो जीवना हाथ मा कोई वात जी न थी प्रभू आतों साक्षात देखाई जीए के हाथ में नहीं को बाता जीवना आत्मा कोई वात न थी तो ये माठाकुट केटली करे छे आसित बगत केटली माठाकुट हैं दुनिया ना बद्धा जगडा ना मुल मात छे ने जने जतू करूँ छे ने जगडो थाई एक हजार करोड भगवान आपा होई ने खाली पांच लाग जता करूँ ने नथी करी सकता सो विगानी जमिन ना मालीक एक फूटनी तकरार माटे माठा कापीन मरी जाईचे वा दाखला सामबली चे आपने बोलो केवी विडंबना चे आनुज नाम मोह आनुज नाम अग्नान आना थी बिजु कयो तत्व बराबर दाजा अमनानी घटना आपने आ विर्षत गामवाडा न्युजर्शी मा रेनारा परेश भाई अमी विडियो वाडा सवारना पोर्मा वेल्या सवारे रिक्की भगत आपड़ा मामाना यहमनों मेशेज आए वो क्सवामी तमने समाचार मल्या परेश भाई अमी विडियो वाडा धम्मा गया उतों चोकी गयो फोन कयो सुन थयू जानू सनो पडेलो सनो खसेडी सापकरी घरमा वे क्यो तंदू रस्त रुष्ट पुष्ट मानस नखमा पन रोग नई आपन लागे सोवरस नई सवा सोवरस कर जीर से आवो तंदू रस्त मानस भर युवान सनो खसेडी घरमा वेन सिद्दाराज सुई जाए पड़ी जाए प्रेश नखमा वोलो मानी न सकाई दादा खरेकर मने अजी एम विचाराग आतलूक सनिक मनुष्यनु जीवन आनी घटना आ घटना हा हमना में इंडिया हाता गुरुजी साथे बेठा हाता श्याकोचोनी तयरी चालती एती श्याकोचोना आगला दिवसे श्याकोचोनी तयरी चालती एती बेठ रनकलाग बेठन अज़न अज़न आएव फोन सुआएव खवत छारोडी गुरु कुलमा स्री हरिदास जी करीन स्वामी हता बहु सारा संध धम्मा गया गुरुजी की पणि तो बहु अमनाज भेगा थे आता हालता चालता हर स्वामी बद्धी जवात साची म्यमनगर थी बालू स्वामी अता फोनमा ये समाचरापता था तक स्वामी एकदम तरंदूरस्त था कोई रोगदन तो लगता था कथावारता लगता था लगता लगता माथू पड़ी ग्यू संतोय जोयू लए गया दोक्टर ने बोले आपन पूरू लगता लगता धाममा बोलू जीवना आत्मा छे सो दादा बोलू मरवू पन आपड़ा आत्मा छे मैं वच्चे वात करी तेने मुंबई मा एक मानस घर मा जगड़ो थे धक्को मायरो चोथा माले थे नीचे पड़ो लख्यू तेनू मुरुत्तियो आजे नक्की ते चोथा माले थे नीचे पड़ो ने ते नीचे को एक तिंडोरा जोखतो होशे लारी वाडो ये ना अउपर पड़ो चाजबू पेला जोखवावडान माथाम वाग्यू ये मरी गयों पेलो जीवी गयो बोलो तिंडोरा जोखवावडान खबर ने मारे तिंडोरा जोगता जोगता परवानोचे जीए के हाथ में नहीं को बाता आपना आत्मा कोई वस्तु न थी एतला माटे कहवाई छे नासवंत आ देह वडे थी अविनासी सुख लेवू जी शास्त्रमा लख्यू डायो मान से छे पत्रालू होईन पत्रालू यहाँ पिरिसाईने तो पत्रालनी चिंता कर्या वगर पेला जमीलेई पेट भरीलेई पची पत्रालू नाखिदे आ सरीर चिने पत्राला जेवू छे आतो नाखिद देवानू छे नासवंत छे नही नाखिय आ संतो नथी जमता एपन आपनो एस्वरियत छे प्रभू। आप धारो तो आ संतो नी वृत्ती खेची सक्षो औने जमी सक्षे। छता जिव आपना स्वरुप मा प्रेम करतो नथी आवी रितनी विपरीत रित छे आवी रित ये नथू भाईनी विननती सांबलीने स्रीहरिये सहुनी चित्त वृत्तीने मूर्ती माथी पाची वाली देहमा प्रेरी ते वक्ते सहुने पोतानी सनमुक पिरिशेला भोजन भरे अलवे नहीं पन जेवू पिरिशियो छेन आवू नावू जमे एवी आगना करो त्यारे स्रीहरिये संतो ने आगना पी पात्रमा पिरिशेलू भोजन मेडव्या विना अलग-अलग जमो संतो ते आगना ने समझी गया स्वाद करिने खावू तेज बधा भोजननू फोल छ स्वाद हे पंच प्रकार के उत्तम में उत्तम जेह सो मिलेह सहाज हे स्रीहरि मुर्ते तेह स्वाद हे पंच प्रकार के पाचे पाच प्रकारना सब्द स्पर्ष रूप रसने गंद पाचे पाच प्रकारना स्वाद मा जीव बस फसायो छे उत्तम मा उत्तम स्वाद छे पाच प्रकारना ते स्वाद मा स्रीहरिनी मुर्ती मा मुर्ती माज सहे जे मले छे आ उत्तम जे स्वाद छे क्या मलवानौ छे? मुरतिमा वचनामुरत्मा स्रेजी महराजें कहे भगवाननी मुरतिमा जेवु रूप छे एवा जगत अनन्ध कोटि ब्रह्मान मा क्या ही नथी कि जे रूप ने भगवाननी मुरतिनी उपमा आपी सकाए अले वच्णामुरुतमा महरत्यासुदी कहे के भगवाननी मुरुतिमा एक साथे पाचे पाच विशेईनु सुख मले चे पाचे पाच विशेईनु अद दुनियाना इतिहास माँ छे एवी घटनाओ अपवाद रूप कोई कोई मानसने रूप गमे चे येने मनगम्तु रूप येने मली गयू गम्मेव मनगम्तु रूप मल्यू छे गम्मेव मनगम्तु रूप एक दिवस भुख्यो बे दिवस भुख्यो त्रान दिवस भुख्यो जिवी सके पन एकला रूप ना जोरे आखी जिन्गी ना जिवी सके जिवी सके रूप मा आसक्त थेला जीवने आसक्तियनुरूप रूप मले छत्ता पणे रसनी जरूर पड़े बोजननी जरूर पड़े वाच्छा चिन पण एक मुर्तिनो रस एवो छे परवत भाई महराजना दर्शन करवा माटे घड़पूर आवे ये तो एवा मुक्त हता एवा स्थिति वाड़ा हता महराजनी मुर्तिने अखंड देखना रहता जेवी मुक्तानंद स्वमे नी स्थिति एवी गोवर्धन भाई ने परवत भाई नी स्थिति आवा स्थिति वाड़ा हता आ सत्संग ना अमुकरी भक्तो एवा थया छे तमे जे ग्रहस्त भक्तो कथावारता सांभलो छो नेने नानी मारी विननती जुनागड मंदिर थी आदर्स भक्त गाथा नामनो ग्रंत प्रकासित थयो छे आदर्स भक्त गाथा एमा महरात समकालीना बदा संतो भक्तो न अदभूत जीवन छे एक वार ग्रहस्त भक्तो ये आवा सारा ग्रहस्त भक्तो ना जीवन वाचवा जोई है एकाद वार वाचवा जोई है चेमा पर्वत बाई छे, दादा खाचर छे, सुरा खाचर छे, बेचार पतो खास तमने वाद सुं करू के वार जीवन अता बदा भक्तो ला तमने कदाचा ग्रंथ ना मले तमें लोया धम पर इमेल कर सो तमारी पमें PDF फाइल छे ग्रंथ नी ए PDF फाइल तमने मुखल सो एमा थी तमें वाज जो पर्वत भाई आयवा छे जीवबा लाडूबा ने एम के महराद ना बोव लाडिला छे महराद जमारता हाशे भगवान अंतरिया में चे पन महराद नी लिला करवी छे महराद ने एम के जीवबा लाडूबा जमारता हाशे दादा खाचतना मित्र छेतले एक दिवस, बे दिवस, पात दिवस, छ दिवस, साथ साथ दिवस नथी पानी नुँ पुछिऊ अन्न अने ज़ळ विना जाई छता खबर पन नथी कोईने पड़ी आठमा दिवसे महराजे बपुरे पुछिऊ जिवबा ने जिवबा आ परवध भए आवेच बराबर जमाडो छोने। जिवबाई हाथ चोडिया महराज अमे नथी जमाड्या। महराज क्या अमे न थी जमाड्या , परवध भए तमें सोझे जम होँछू ? महराज जम्मानी जरूर न थी केम ? सरीर छह तो जरूर तो पड़े ने ? मूर्तिनू सुख एवुँछे मूर्ति तमारी सुख कारे जेवन जानूछो चो अवतार नावतारे जेवन जानूछो इतिहास एवा बदा छे केतली वाद करू विगनान जेने पुर्वार करी चुके ओछे एतला माटे अत्यार एक साधू छे कदा तमे नाम साइमबलू होसे तमे ओनलेन गुगल मा लक्सो माता जी एतलो खाली येनु ओरिडनल नाम कदा चुम भूलतो नो तो प्रहलादबाई जानी के वो छे माता जीना भक्त छे छेल्ला ओगण साइट वरस्थी पानिनू टीपू नती पिदु दाधा केटला अत्यारे जीवे छे अत्यारे जीवे छे अमेरिकाना त्री स्विग्नानीको पंदर दिवस्चुदी प्रयोग करवा गया हता सत्य घटना कवज क्या साचूज नहो ओगण साइट वरस्थी पाणिनों टीपू न पिधू हो ये माना जीवी सके येनों अभीप्रा एतलोच छे क्या भवतिक सक्ति करता आध्यात्मिक सक्ति महान छे ये सक्तिनों जेना अनुभव केरो होई ने एनेज खबर पड़े आपणा पुजिपात गुरुजी आजे बे बे वरस्थी धारना पारना करे छे उस साथे हतो केटला संतो भगतो साथे हता तमें अठवारियो गुरुजी न साथे रो अठवारियो तमारो रदे कबूल करसे कि आपड़े दिव्य सक्ति जोही नथी पन दिव्य सक्ति जेना जीवन मा छेने या मोटा पुरूस आ दिव्य सक्ति नुँ जीवते जागतु स्वरूप छे धारनापरना करवाना अने साथे साथे आतली बधी प्रवरूत्ती आपणा गुरुजी जे उदाहरन छे वाज आपणा संतो आपणा निषकामस्वामी बे वरस्ति धारनापरना चाले छे रसीक स्वामी, बे वरस करता वधारे टाइम थे धारना परना चाले छे मने बोलो वाद चोक कस चे? मुर्तिनू सुख जयने लिधु छे, इन्या भवतीक सुख मलू तो इसुं, औने ना मलू तो इसुं स्रीहरी ना वचन एज खरो स्वाद छे आगना वचन मा जेँ स्वाद छे वा बिजे क्याई न थी आगना वचन शिवैन ओ जे स्वाद छे तेतो दुखी थवा माटेनों छे जीव मा एक स्वाद मानी ने सहु पात्रमा रहला पिरिशन ने अलग अलग जम्वा लग्या स्रीहरी मा एक स्वाद मानी ने सहु पात्रमा रहला पिरिशन ने अलग अलग जम्वा लग्या स्वाद ते कुस्वाद जानी ने सहुय मात्र उदर पूर्ती करी जमती वेलाए जेमा पहलो हाथ पड़ियो ते प्रथम जमवा लिधू अलग-अलग बस्तुना स्वाद नी विगत करियावी ना संतो जम्या विक्तितो केवल स्रीहरी नी मूर्ती नीज राखी संतो नी रीत तेमनू वर्तन देखीने स्रीह नगरना निवासी बधालोको अत्यमत आश्चर्य चकित थाई गया संतो ज्यासुदी जमता आता त्यासुदी श्रीहरी पिरस्ता रहिया बोलो जो तो खरा संतो नियावी रीत जोई बदाने एतलू बदो आश्चरिय थाईवा बस महरादनो आतलो संदेश छे जमवू ए पाप न थी गुरुजी नी बउजुनी संतो नी कथा महा एतली सरस वात थी जमवू ए पाप न थी पन गमवू ने ए पाप छे भगवान नो परसाच चे जे मेलू ते भजिया मेलातो मिठू वदारे पड़ेलू स्याक मेलूतो दुदपाक मेलूतो ए पन गमवू ए पाप छे भजिया एवा गमी जाई पच ये भजियाना कजिया रोज घरमा चालू थाई तने आवडता न थी पेला भजिया केवा सरस बनेवाता बे वरस थाई तो एके हजी मने भुलाता न थी हजी मने डाड़े वल गया चे बोलो बजिया एतो घणाना घरना कजिया कजिया करी ना खे दादा केवानू सुँ जमिये आवस्यक्ता चे शरीर नी प्रम्भाग महराद ने संभारी ने भगवान नो प्रसाद मानी ने तो भोजन बंधन रूप नहीं थाई ये भोजन कल्यान बगाडनारू नहीं थाई ते समये संतो जमी रहिया ते वक्ते तरतज धर्मकुमार श्रीरी आथ दोई नाख्या पछी पुरुसतम पटेलने घेर जैने श्रीहरी बेघडी पोढ़ी रहिया जारे बधा जमी रहिया ते बधा संतो न दिये सनान करवा बधारिया सहुं संतो नू वर्तन एक प्रकार्णो हतू ते वो सनान करवा सहर नी बहार आविया सर्वे संतो नी क्रिया एवी हती के त्यमा कोई खोट के खामी काढ़ी सके नहीं संतो परस पर एम कहता अमारमा कई खोट होई अथवा खामी होई तुमने कह जो जीय में खोट हे वारन पारा ताको नीत्य करत विचारा हरी बीन घाट करत मन जेता इतनी सब ही खोट हे तेता भगवान सिवाई जेतलो घाट थाई छे एतली घोट छे के विचारा हरी बीन घाट करत मन जेता इतनी सब ही खोट हे तेता भगवान सिवाई जेतलो घाट थाई छे एतली खोट छे वहे बोलो केतला तका खोट निकले अगरो जवाब छे ने कथा सामबल नारा भगतो ने पुछू छू केतला तका खोट निकले तो तार्यक स्वेक तका भगवान सिवाई बिजो घाट थाई वचनामरुत अंक्यानु सत्तरमु महराजयम कहे छे भगवान सिवाई बिजी जग्याई हेत थाई छे एज मोट्टू पाप छे बोलो केतलू मोट्टू पाप करिया छे अमना बेदियुस पेला साइमबलू मोहनु सरुप भगवान सिवाई बिजुजे चिन्तन थाई चेनु जिनाम मोह छे चालो बद्धा सास्त्रनों सार आटलोच छे रामायान होई श्रिमत भागवत होई के महराजनों सिद्धान्त होई तमे जवो कहा हनु मन्त विपत प्रभु सोही जबत व भजन सुमिरन नहीं होई अनमाँजे येज कयो प्रभु आज दुनियामा तमारु भजन भुलाईने इना थी मोटी बिजिकोय आपत्ती रथी विपदो विपदो नेव संपदो नेव संपदह सास्त्रमाल क्यो आपडे जने संपत्ती मानिय संपत्ती नथी साची संपत्ती कई भगवान रदैती याद आवे तेम दिक्रो याद आवे तेम पत्नी याद आवे पती याद आवे पिता याद आवे माता याद आवे आम रदै माती भुवारा चुटे हैतना महरा महराज ए मोहन जेने मडवाने तल पेछे मारु मन आवी रिते जरे हेत थाई ने एनुज नाम हेत चे कितली वातों करू तमने है आ सत्संग नी अध्भूत अध्भूत वातों चे अभ्यास करिये असक्य नथी सामबल जो अगुरू छे असक्य नथी अगुरू एकलामाटे चे आपड़े करूद नथी करोडो जन मथी पुत्र कलत्र सुमित्र चरित्र धराधन धामहे बंधन जीको आज रस्तों लिधो चे आपड़े महरादनी मुर्तिनो रस्तों लिधो जन थी पन संभार्वा जो मेनत करिया ने जीय में खोट हे वारन पारा आज जीव मां अपार खोटो जी ताको नित्य करत विचारा संतों विचार करता क्या आज जीव मां एकली बदी खोट जीव कहूँ चुने आज शरीर मां दूख अने दोस एना सिवय कहीं नथी भगवान नी कुरूपा मानो कि हजी ए दूख ने दोस निकलता नथी बदा जो बदा बार निकले ने तो जीविद न सके माने चुने आओ संतों विचार करता बिजो सो विचार करता भगवान सिवय ना जिजे गाठ संकल पचे बदी खोट छे हवे संतोनो समागम करी ने खोट ने ताली नाकिवी छे जारे भगवान सिवाई नो भी जो घाट संकल पनो थाई त्यारे पूरी सिद्ध दसाने पाम्यों कहवाई संत समागम करी के अब ही सो खोट तजना है सब ही संत समागम करी के अब ही सो खोट त जनाहे सबहे हरि बिन घाट न होवे जबहूं सिद्ध दसा पुरे पाये तबहूं भगवान सिवय नो कोई घाट न रहे यनुज नाम सिद्ध दसा जे स्वामी रामतीर्थ बहुस रसे नुँ अंग्रेजिनु प्रसिद्ध पुस्तक एटलू पोप्योलर वर्ड फेमस पुस्तक पोताना सत्य अनुभो अधारे लखेलू स्वामी रामतीर्थ पुस्तक मां लखे छे हिमाले मां गया एक संत मिला एने कईू कुंतने सिद्धाई बताडू सुन सिद्धाई छे भाई में 22 वर साधना करी पचिमने मली छे तो हिमाले मां रहिस गम्मेवी ठंडी मां रहिस तोने क्यारे पन ठंडी नहीं लागे पन आपनी सिद्धी सुचे तुमने कहो त्यारे पिला सिद्ध साधुये मोढ़ू खोलियू औने मोढा माथी अगनी प्रगट थयो जो अगनी देवनेमें वस करया अगनी देवनेमे शिद्ध करया छे स्वामी रामतीर दुखी थे गया में आने शिद्ध मानी सेवा धिकार छे मने जोडि माँची माचिस काडियू माची स्थी आग प्रक्ताविने कईउ बाब जी तमे 22 वर्ष जेमा बगारी नाख्याने ये तो मारी जोलीमा आ बे रूप्यानी वस्तूमा मने मली कईउ छे मारे ए सिद्धी जोये कि आख बंद करू औने मारो महराज मने जलहलतो देखाय आवी सिद्धी छे तमारी पासे मुक्तानंद स्वामी जानिये छे ना पड़े पित्चलनी कोपीन तालू मारवानू चावी चेला हो राखे आवा सिद्धो पासे गया एकांतमा मल्याने प्रार्थना करी के गुरु महराज साइमबलू छे परब्रम्म प्राप्ती माटे ब्रम्मनु चर्य ब्रम्मनु आचरान जरूरी छे ब्रह्म चर्य विना परब्रम मली न सके मारा जीवन मा ब्रह्म चर्य द्रण अखंडित थाई विक रुपा करो पित्तल नी कोपिन वाडा गुरुवया हाथ उचाकरी दिधामारा थी न थाई विचारो तमे कई सिद्धी, थदा कई सिद्धी साची है माटे, खरे-खर मुट्टाम मुट्टी सिद्धी जाचे आपड़ा मन उपर काबू करो दुनिया आप खिना किंग गणाई, बराबर किंग ओप ब्लेक मेजिक, केलाल साहेब मारी आंगली बांधी होती, पंजाब दी महत्सों मा उच्छों मा प्रवचन करवाओ, तन चालू मा जादू बतेवो, तुम्हे तो जोयू छे मारी आंगली बांधी होती, पराबर प्रियोग मारा उपर केरो किंग ओप ब्लेक मेजिक, तमें समझी न सको पने केलाल साहेब हैं केता केलाल साहेब है स्वामयाण भगवाननी कंठी पेरेली, योगी स्वामीने गुरू तरीके पसंद करवागी स्वामीने अने दुनियाना महा मोटा भगवान तरीके पंकाएलाग संथ नाम आपी दो सत्यसाइद बराब केलाल साहेब केता आमें बन्ने एक जिग्याई विद्ध्या सिख्या छिए ये सुँ धतीं करे बद्धी मने खबर पड़े आखी दुनिया छेत्राई हुना छेत्राओ मारी पासे आवे एना करता मोटी सिद्धी छे फेर एटलो छे भगवा कपड़ा पेरिन बेठा छे भगवान छेन पुजाई छे केवाई छेने के जिहां लालचू होईंत्या धुतारा भुख्या ना मरे लोभी गुरू लालचू छेला दोनो नरक में ठेलम ठेला बाके केलाल साइवें केता के मैं आखी दुनिया ने छेतर ये छिपनमने खबर छे काली विद्या केवी कलू सीत छे पर आजे साची विद्यामने मली छे जोगी स्वमी जेवा साधू आ ना थी मोटी विद्या न थी अरे आ कालू जादू तो अमारू कल्यान बगाडे अमारी पेढ़ी नू बगाडे बद्धानू बगाडे उँछे आजेंने साचा संत मले साधू न चरनमा बेसी गया भगवान स्वामेनना भक्त थया कंठी पेरी पुजा करता थई गया तमें विचार तो करो केलाल सहेबने जापानमा केवीरित्या मॉंत्र न पाईएो चे केलाल सहेबने जोवाने जाणवा माठे आरबना राजा महराजों क्यों स्वागत करता ये केलल साहिव एक साधुना चरण मां बेशी जाए कई सिद्धी तेदा कई सिद्धी क्यों तो करा एतला माटे कहुँचू बस आपड़े आ रस्ते चालिये हाँ सर्वेना स्वामी स्रीहरी सहुना अंतरिया मीचे संतो आबदी जे वात्वों करे चे विचार करे चे संतो नी जे रीत चे ये चे कलपतोर ने चिंतामनीना जेवा चे जेनी जेवी इच्छा होई तेने पूर्ण करी दे चे संतो आवी रीत नी परस्पर वातो करता परस पर एक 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 नूँ हीत चाहता एका विजानू महात्मे समझी ने वचन बोलता क्यारे कोई संतना महिमानू खंडन करता नहीं साचा संत अने साचा भक्तनिया रीत चे परस पर सब हेतन माई एक एक से अतिमीत राई एक एक को करत बखाना कले जोई के आश्चर्य माना कल्यूग ने आश्चर्य थयू कल्यूग मा इंपोसिबल छे कल्यूग मा उँ संभविज न सके शूँ अरस परस ने आतिली बदियात मीता एक माना जणेला बे भाई जोडे नथी रही सकता आतो जुदा जुदा गामना जुदा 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 देशना जुदी जुदी संस्कृतिना मानसो औने पचा पचा सोसो एक सद्गुरुना चरणमा बद्धी मननी विचारधारव मुकीने एक सरकी रित्मा जीवी सके आ, क्रांतीकारी चारिय घगवान स्वामियाने करुँ भारत ना महान क्रांतीकारी एक सं 30 स्वामि सत्यमित्रानंद जी अदभूत सं चेने प्रवचर में और स्रस्वात करेली एत्रस्वात कि दुनियामा एक धर्म येवोचे आत आस्वामियान संप्रते इंदु धर्म येवोचे कि जास 7 by 24 बराबर साते 7 दिवस 24 चोविस कल्लाक खड़े पगे ड्यूटी करवानी और ये ड्यूटी पण पगार वगर दुनियाना बद्धा धर्ममा साध्वो अपार पगार लेन काम करे छे दुनियाना बद्धा धर्ममा साध्वोने पगार अपाई छे पगार लेन काम करे छे दुनियानों एक धर्म इंदु धर्म येमा पण आस्वामियान संप्रते चोविस कल्लाक सेवा साते 7 दिवस सनिरव रजा वगरनी सेवा और एक पणुम। के टलू मोटू समर्पन साधु अनू दाधा। के टलू मोटू। नानू के वह ? नानू के वह बगत। कोई अप्यक्सावी ना अतलू बदू समर्पन। आवा साधु आखी दुनियामा स्वाम्यान संप्रदेमां छे बिजे ग्याही न थी आवा साचा साधू जो आपनने मली जाए ने खली आद जोड़ियम थाए ने आहा हा केसे आसंत तो बहु सारा रे खरा कल्यान ना कर नारा रे ईक एक वातो एवी अधभूत exposative छेने आसित्भगत केटली वातो करवियंद थाई આ વાચવુ કે બીજી વાતવ કલી શ્રેહરે જ્રેહરે જીવના કારણ દેહને પલ્ટાવીને દીવ્ય દેહ કરેછ જેમ ભમરી ઇળને ભમરી રૂપ કરી દે છે એવિરી તે શ્રી હરી જીવના કારણ શરીર્ને પલટાવી ને અનુપમ દિવ્ય શરીર કરી દે છે માન બે પ્રકારનું છે એક માઈક અને બિજુ અમાઈક માઈક માઈક માન ટાલી ને અમાઈક માઈક માન રેવા દે છ તેવો ફૂલના હાર લાઉતા તેને સ્રીહરી પ્રેમથી સ્વિકારતા તેને લિદે ભરી ભકતોને પણ હેત ગણુ વધુતુ હતુ જેવા ભકત પાશે આઉતા તેને તેવા વચંથી અવિનાસી સ્રીહરી બોલાતા સ્રીહરી નો મહાન પ ને સંતો વસંતરાગ ગાવા લાગ્યા મુકતાનંદ સ્વામી તો કાફી હોરી અને ધુમારના પદ ગાવા લાગ્યા પ બ્રમાનંદ સમે લઈલી થી બીજી છાબ શ્રી હીહરી ને આપી આ સેનુ ફળ છે તમે બતાવો તો ખરા આને શું કરવાનું ત્યારે હરી ભગ્તોએ કહીં આતો ગુલાલનું ફળ કરાવા લાગ્યા ત્યારે સ્રીહરે તેમને આચમાતી છાબ ખેચિલી થી અને હસવા લાગ્યા પછી કરાગ્યા એટલે પેલી છાબ લઇનાયવાને એમાં ગુલાલના ગોટા હથા એટલે બ્રહમાનદ છ્વમી પેલે થી લઇ એયા દુણ્યાનો ગમ્યવો સહાહ એકવાર હોઈ ને તો એને પણ ચરણમાં જુકવી દે આતલા પ્રતિભા વંતહ હથા કાડ્યો ઓળિના પદો ગવાયા ઉંચવ ખુબ સારિત્ય થયો એતી સ્રિ સહાજાનંદ સવામી સિષ્ય સિધાનત મામ સિંંજે સિયા ન્યા સ્યાના સિંંજાન્ા સિંદા સિંંદ્ંચિ સ્ં સિંજાના સિંડામાં સિં સિં